अस्सलाम वालेकुम welcome to my channel Aayat creative vlogs. आज मैं आप लोगों का ऐसी ज़बरदस्त रेसिपी लेकर आई हूँ जो Chicken Tikka Kebab. ये रेसिपी को आप विदाउट ओवन के साथ भी बना सकते हैं, विथ ओवन के साथ बना सकते हैं। मैं विदाउट ओवन की रेसिपी दिखा रही हूँ, आप भी रेसिपी को ट्राई करिए। ऑन तवा ही आप बना सकते हैं। चलिए इस मज़ेदार रेसिपी को शुरू करते हैं। यहाँ पे मैं बोनलेस चिकन ले ली हूँ। कबाब के लिए बोनलेस चिकन बहुत परफेक्ट रहेगा। इसके लिए मैं 350 ग्राम्स बोनलेस चिकन ले ली हूँ और इसके अंदर मैं डाल दूँगी वन टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक। यहाँ पे मैं हाफ़ टी स्पून से कम नमक ले ली हूँ और इसके अंदर मैं दो टीस्पून लेमन जूस डाल रही हूँ, यानी नींबू का रस। और इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। इसको हम अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद मैं मैरिनेट के लिए यहाँ पे मैं 10 मिनट या थर्टी थर्टी मिनट्स तक रख दूँगी। अगर आपके पास टाइम है आप 30 मिनट्स के लिए रख सकते हो, अगर आप टाइम नहीं है आपके पास तो 10 मिनट के लिए रख सकते हो। इसके बाद मैं नेक्स्ट प्रोसेस के लिए रेडी करते हैं। यहाँ पे मैं एक बॉल ले ली हूँ और इसके अंदर चार टीस्पून दही डाल रही हूँ। ये जो दही है इसमें जो भी पानी था मैं टोटल पानी को हटाकर छन्नी पकड़ कर डाल रही हूँ। और इसके अंदर मैं डालूँगी हाफ़ टी स्पून लाल मिर्ची पाउडर, ये कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर है, और थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल दूँगी, हाफ़ टी स्पून से कम है। और यहाँ पे मैं डाल दूँगी coriander powder यानी धनिया का पाउडर हाफ़ टी स्पून और इसमें मैं डाल रही हूँ एक टीस्पून तेल। इन और इसके अंदर मैं थोड़ा कलर के लिए, रेड कलर आने के लिए थोड़ा सा रेड फ़ूड कलर ऐड कर रही हूँ। ये ऑप्शनल है, अगर आपको पसंद नहीं है तो आप ये स्किप भी कर सकते हैं। कलरफुल दिखना है तो आप रेड फ़ूड कलर ऐड करने से बेहतर होगा। इन सभी चीज़ों को मैं अच्छी तरह से मिक्स कर लूँगी एक से दो मिनट के लिए। और मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पे मैं हाफ़ टी स्पून गरम मसाला डाल रही हूँ और हाफ़ टी स्पून tandoori masala डाल रही हूँ और half tea spoon black pepper powder डाल रही हूँ, यानी काली मिर्ची का पाउडर। अभी इसे सभी चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेते हैं। देखिए इस तरह से मिक्स करना है। मिक्स करने के बाद मैं यहाँ पे मैं 10 मिनट के लिए मैरिनेट पे रख दूँगी। अगर आपके पास टाइम ना हो तो आप स्किप कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं थोड़ा सा डीप फ्राई या सॉरी थोड़ा सा तेल डाल रही हूँ या टू टेबल स्पून तेल डाल दूँगी। थोड़ा गर्म होने तक वेट करूँगी। इसके बाद मैं वन वन पीसेस करके मैं चिकन पीसेस को ऐड कर दूँगी इस तेल के अंदर। और ये मीडियम फ्लेम पर ही करना है, हाई फ्लेम पर नहीं करना है। अगर आप हाई फ्लेम पे करेंगे तो ये डार्क लगने के चांसेस रहेंगे। देखिए, और मैं इसको दूसरे तरफ पलट लूँगी। ये भी हम मीडियम टू लो फ्लेम पे ही करना है।
ये तकरीबन इसके लिए हमारे को दस मिनट से लेकर आठ मिनट तक टाइम लगेगा ये प्रोसीजर करने के लिए। इसे मैं दस मिनट के लिए ऐसे ही अलट पलट लूँगी। दोनों साइड ये चिकन पका लूँगी इसके तरह। और इसे हम अच्छी तरह से कोट लेते हैं, जो भी oil है बचा हुआ इस पैन के अंदर। उसके एक मदद के, एक ब्रश के मदद से मैं इस तेल को इस एक एक पीस के ऊपर ऐसा रख दूँगी। और इसे हम एक मिनट के लिए फ्राई कर लेते हैं अलट पलट लेके। देखिए, इसके बाद में यहाँ पे मैं बारबेक्यू स्टाइल में या तो आप कुछ भी समझो, यहाँ पे एक स्टैंड के मदद से मेरे को इसका नाम नहीं मालूम हो रहा, क्या बोलते, याद नहीं आ रहा, माफ़ी चाहती हूँ इसके लिए, सॉरी फॉर दैट. यहाँ पे मैं इसको अच्छी तरह से स्टोव को मीडियम फ्लेम पे रख के, हीट को मीडियम फ्लेम पे रख के इसे एक पाँच से छः मिनट तक ऐसा फ्राई कर लूँगी। इस, ऐसा करने से जो भी टेस्ट है बहुत बेहतरीन होगा। आपके पास अगर बारबेक्यू का सेट है तो आप उस पर करने से, कोयले की मदद से करने से और बहुत ही मज़े आएगा। यहाँ पे मैं स्टोव पे ही कर रही हूँ। देखिए इस तरह से। और जो भी oil था पैन के अंदर, ऐसे ही मैं कोटिंग कर रही हूँ ब्रश के हेल्प से। और इसे मीडियम फ्लेम पे ही कर रही हूँ, मीडियम टू लो फ्लेम पे। देखिए इस तरह से, देखिए कितना कलरफुल, कितना अच्छा दिख रहा। मेरे को बनाते बनाते मुंह में पानी आ जा रहा था। <laughs> Literally guys waiting to eat that. देखिए ऐसा करना है। इसके बाद में मेरे हस्बैंड आए थे मेरे को हेल्प करने के लिए, बोल रहे थे कि चलो मैं करूँगा, इट्स ओके, करना है तो करिए। तो उनके हेल्प से भी, उनके हेल्प से मैं थोड़ा बहुत काम <laughs> एस्केप हो चुकी थी। दोनों साथ में रह के कर रहे थे। बस इतना ही है। आप भी ये रेसिपी को ट्राई करिए फ्रेंड्स। ये चिक्का CHICKEN TikKA KABAB है, बहुत ही यम्मी और बहुत ही डिलीशियस है। मैं सीरियसली बोल रही हूँ, बहुत ही टेस्ट आया था। आप भी ज़रूर ट्राई करिए एक बार ये रेसिपी को। जैसा मैं क्वांटिटी में बता रही हूँ वही क्वांटिटी पे बनाइए, बहुत ही टेस्टी आएगा, ट्रस्ट मी गाइस। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई CHICKEN TikKA KABAB, तो आप ये रेसिपी को ट्राई करिए और मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू फ्रेंड्स, अल्लाह हाफिज़।